बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायक़ों में। तो अगर आपके घर अचानक मेहमान आ जाए और आपको समझना है कि इनके लिए क्या स्पेशल किया जाए, तो आपने बस डबल रोटी को पकड़ के इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर देना है और इनके ऊपर आपने पानी डाल देना है। ठीक है, चलें जी, उम्मीदों पे नहीं, सिर्फ डबल रोटी पे पानी डालेंगे। और चार से पाँच यहाँ पे मैंने स्लाइसेस लिए थे, हल्का सा पानी, बहुत ज़्यादा नहीं डालना। और उसके बाद इसकी मिक्सिंग कर देने के बाद आपने इसको आराम करने के लिए साइड पे रख देना है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब एक खूबसूरत सा वाइट सा बॉल लेंगे, तीन से चार टेबल स्पून इसमें बारीक कटा हुआ प्याज लेंगे, थोड़ी सी मोटी भी कटिंग हो डजेंट मैटर। और ये है हमारे पास गाजरें, गाजरें मार्केट में आ चुकी हैं, कद्दूकश करके ले रहा हूँ, इससे खूबसूरती बहुत आएगी, इसको ज़रूर इस्तेमाल में रखा करें। बंद गोभी थोड़ी सी मैंने बारीक चॉप की है, ये दो से तीन टेबल स्पून इसमें ऐड कर देंगे। और यही है हमारे पास तीन से चार हरी मिर्चें बारीक वाली, ये भी चले जाएंगी इसमें। और ये है ढेर सारा धनिया। ठीक हो गया। तो ज़रूरी नहीं होता कि जो वेजिटेबल्स मैं यूज़ कर रहा हूँ वही यूज़ करें, आपके पास किचन में जो भी अवेलेबल होना आप उसको ऐड कर लिया करें। ठीक है, अहम चीज़ ये होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल्स हों तो कलर भी अच्छा आता है और साथ ही साथ टेस्ट भी अच्छा आता है। अब इसके अंदर वन फोर्थ कप मैं चावल का आटा ले रहा हूँ ताकि Recipe बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही क्रंची सी हो जाए। और दो से तीन टेबलस्पून इसमें हम मैदे के ऐड कर देंगे। मैदा अवेलेबल नहीं तो आप आटा डाल सकते हैं। वन टीस्पून नमक चला जाएगा, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च इसमें ऐड करेंगे। यह हमारे पास मिक्स गरम मसाला हाफ टी स्पून काफ़ी होगा। और यह है खुश धनिया पाउडर वन टीस्पून, जस्ट ये मसाले इसके अंदर हम ऐड करेंगे। अब आपने क्या करना है, ये देखें, ये जो आराम कर रही थी डबल रोटी, इसको हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे। इन्होंने इन्होंने पानी को अच्छे से पी लिया है। अब यहाँ पे बॉल को, प्यालों को अच्छे से साफ़ किया करें, कोई भी चीज़ ज़ाया ना हो, इससे आपके रिज़्क में बरकत आती है। अब आपने क्या करना है, इसको अच्छी तरह से आपने मैश करना है, मिक्स करना है। जब आप इसको मिक्स करेंगे ना तो ये एक डो किसी बन जाएगी फॉर्म इसकी, ये देख लें आप, डो की तरह हो जाएगी। और यही चीज़ हमें चाहिए। अब बात आ जाती है हमने इसको शेप कैसे देनी है, ब्यूटी कैसे लेके आनी है, तो थोड़ा सा यूनिक काम करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टेबल के ऊपर हम हल्का सा कुकिंग ऑयल लगाएंगे और इसको अच्छे से यहाँ पे ग्रीस कर देंगे। ये लीजिए, फैला दिया। अब हमारे पास ये जो डो सी बनी हुई है इसको हम यहाँ पे शेप दे लेंगे। इसकी आप टिक्कियाँ, कबाब, जो शेप चाहे दे लें, लेकिन हम इसको थोड़ा सा यूनिक डलियाँ होती है ना बर्फ़ी की, उस टाइप की शेप देंगे। ये देखिएगा, बहुत ही आसानी से हो जाएगा। अगर ये आपकी डो थोड़ी सी हार्ड हो जाए ना तो आप इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड कर सकते हैं, इसमें चावल का आटा और ऐड कर सकते हैं। पतला नहीं, आपने इसको थोड़ा सा गाढ़ा सा रखना है, ठीक है। और उसके बाद इस तरह से एक दफ़ा आपने इसको शेप दे देनी है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये देखें, हमने इनको बना लिया है, शेप भी अच्छे से दे ली है। लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे। यहाँ पे जो बात आपने ख़ास ध्यान रखनी है ना, ये बॉयल्ड आलू के स्नैक्स नहीं है, क्योंकि इसके अंदर मैदा और चावल का आटा है तो इसलिए आपने इसको डीपली अंदर तक कुक करना है, ठीक है। इसकी टोटल जो कच्चापन है वो हम दूर करेंगे। और ख़ास बात ये क्योंकि इनके अंदर मैदा और खुश चावलों का आटा है तो ये जलने वाले नहीं है जल्दी, ठीक है। बहुत ही क्रिस्पी और गोल्डन कलर के होंगे। आपने इसको अच्छी तरह से अंदर तक कुक करना है, तभी इसका क्रिस्प आएगा, तभी इसका टेस्ट आएगा, ठीक हो गया। फाइनल लुक की तरफ चलते हैं। तो ये ले जी, ये तैयार हो गए हैं। प्रेजेंट कैसे करना है, प्लेट कैसे जानी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे हमारा तो मकानों में। तो मेरे प्यार दोस्तों, इसी तरह स्नैक्स रेसिपीज़ के लिए, easy snacks recipes के लिए, yummy And Tasty recipes के लिए, क्विक एंड Easy recipes के लिए, टेन मिनट्स रेसिपीज़ के लिए, फाइव मिनट्स रेसिपीज़ के लिए और सभी आसान रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।